तो एक बार फिर से मोदी सरकार, जी हां, ये मोदी 3.0 है। BJP की सरकार, एनडीए की सरकार देश में बनने जा रही है और दिल्ली पर सबसे ज्यादा लोगों की निगाहें थीं कि दिल्ली में जो लोकसभा की सात सीटें हैं यहां पर क्या होगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जो कभी एक दूसरे के खिलाफ हुआ करते थे वो भी साथ आ गए थे BJP को हराने के लिए। लेकिन दिल्ली की सातों की सातों सीटें BJP ने जीत ली और उस जीत के एक नायक जो है वो मेरे साथ मनोज तिवारी जी स्टूडियो में बैठे हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर। और जिस तरीके से कन्हैया कुमार के साथ आपकी जंग देखने को मिल रही थी, वाकई में लड़ाई तो बड़ी कड़ी थी, बाघ का कलेजा दिखा दिया आपने।
नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लड़ाई बहुत कड़ी थी और लड़ाई बिल्कुल यूनिक थी। दो दो पार्टियां जो कभी एक दूसरे के खिलाफ ही आई थी। आम आदमी पार्टी आई ही कांग्रेस के खिलाफ और वही मिल करके लड़ रही थी। और दिल्ली में आज तक सामने सामने की लड़ाई में कभी भी भारतीय जनता पार्टी को विजय नहीं मिली और वो सिचुएशन हुआ और फिर भी हम लोग जीत करके आए, सातों जीत करके आए। और देखिए, जो लोग लड़ रहे थे ना, उनकी बड़ी <clears throat> खतरनाक शैली थी उनकी, फेक इन्फॉर्मेशन फैलाना, बिलो द बेल्ट बातें करना, जितनी <clears throat> अभद्र बातें करनी होती थी, उनके पोस्टर पे भी वो अपना नहीं बताते थे, देख रहे हो मनोज, ये करो मनोज, ओ मनोज, ऐसे ये भाषा होती थी। तो ये सबके बावजूद भी जो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की जनता ने जो हम लोगों को आशीर्वाद दिया है, उसके लिए तो जैसे भी प्रणाम करते हैं, बहुत बहुत कम।
अच्छा, बाघ का कलेजा एक बार जरा सुनाइए, बड़ा पॉपुलर हो रहा है इन दिनों ये गाना और वही इसी तरीके का कलेजा दिखाया भी आपने।
वो गाना एक फिल्म का है, भैया जी फिल्म में मैंने गाया, लेकिन वो ऐसा लग रहा है कि नरेंद्र मोदी जी के लिए गाया जा रहा है।
हाँ, प्रासंगिक हो गया बिल्कुल।
हो जे का बाघ का करे जा दे के ऊपर वाला भेजा, ओ काकाई डेरवाई गुनहगार नगरिया, जे सारा जीवन दुख झेला हरदम खतरे से खेला, ओ का रोक के दिखाए अंगार नगरी, जे का बाघ का करे जा दे के ऊपर वाला भेजा। और नरेंद्र मोदी जी पे बहुत रील भी बना उस गाने को लेकर के। देखिए, कहते हैं ना कि एक लाइन है उसमें कि अरे महाकाल भी कराल लागे कालों का भी काल, ये जो चल पड़ी है प्रलय की धार नगरिया, तो जो लोग भ्रष्टाचार के आकंठ डूबे हुए हैं उन लोगों के लिए जो कार्रवाइयाँ हो रही तो ऐसा लगता था कि गाना बिल्कुल सही, हालांकि गाना तो फिल्म के लिए है, बट एवरीबॉडी इज इंजॉइंग।
हम्म।
हम लोग भी कभी कभी लगा के रील बना देते हैं।
अच्छा, लेकिन एक बात बताइए, उन लोगों को क्या कहिएगा जो अपने जो अपनी हार में भी जीत ढूंढ रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि BJP की हार है, मोदी जी की हार है, कांग्रेस वालों के बयान आप सुन रहे होंगे।
जी सुनते ही है।
हाँ।
क्या है कि <clears throat> कोई बच्चा बार बार फेल हो रहा हो और किसी टाइम उसको थोड़ा सा फेल तो हुआ ही हो, लेकिन थोड़ा नंबर 33% के आसपास मिलने लगे तो उसकी जो खुशी होती है वही दिख रही है।
हाँ।
और मेरा मानना है कि देश ने जो इतिहास बनाया है, अखिलेश भाई, ABP NEWS के जो भी लोग देख रहे हैं, मैं देश के प्रत्येक नागरिक को प्रणाम करना चाहता हूं। इतनी फेक इंफॉर्मेशन, राहुल गांधी जी अपना संविधान लेकर के कि संविधान खतरे में, अरे संविधान सबसे मजबूत है जब नरेंद्र मोदी जी हाथी के ऊपर संविधान को लेकर के चलते हैं, जब संविधान को प्रणाम करके 2019 में शपथ लेते हैं, जब संसद को मत्था पटक के सीढ़ी पर धूल भी नहीं झाड़ी गई थी अखिलेश भाई, मैं चार कदम पीछे था।
हम्म। अच्छा,
तो उन नरेंद्र मोदी जी के जो जिनके मन में, उमंग में, तरंग में, विश्वास में संविधान है, उनके खिलाफ ऐसा प्रचार किया गया और शायद थोड़ा सा वो सफल हो गए उसमें। और आज
नहीं, आप कहना चाह रहे हैं कि मिसलीड किया गया जनता को, ये कह रहे हैं आप?
मिसलीड किया गया, बहुत बुरी तरह से मिसलीड किया गया।
अच्छा, आपके इलाके में भी बड़ा हर तरीके का प्रचार चला था, जहां से आप चुनाव लड़ रहे थे, कन्हैया कुमार आपके खिलाफ थे, पूरे देश भर की निगाहें थी कि ये वही कन्हैया कुमार है जो जेएनयूएसयू वाला जो विवाद हुआ था उसमें चर्चा में आए थे हर जगह।
नहीं, निश्चित रूप से। और राहुल गांधी जी उनको मेट्रो में लेके घूम रहे हैं, बगल में बिठा के उनको रोड शो में जा रहे हैं, अरविंद केजरीवाल जी घूम रहे हैं। मतलब ऐसा लगता था कि वो एक दो चार सीट छोड़ दीजिए देश की, तो उसके बाद मनोज तिवारी के ही, उस मनोज तिवारी को हराना है। ऐसा ताकत लगा के राहुल गांधी जी, अरविंद केजरीवाल जी, वो और पूरी देश की सारी लेफ्ट शक्तियां, वामपंथी शक्तियां, क्या क्या हमारे इंटरव्यू में कुछ यहां से जोड़ के कुछ वहां जोड़ दिया और ऐसे करके, अरे चुनाव के दिन तो कह दिया मनोज तिवारी हार मान लिए अपनी।
हम्म।
और वो क्या एआई होता है ना आजकल, क्या चल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कि जो हमने बोला नहीं उसको बुलवा करके, ये सब चीज़ों का प्रयोग मनोज तिवारी पर हुआ, BJP पर हुआ, हमारे एचएम सर के ऊपर, अमित शाह जी के ऊपर हुआ।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस,
लेकिन कहते हैं ना कि जहां भगवती कृपा है सारे संकट कट जाते हैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए।
और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।